हालो फ्रेंड्स वोल्कम टो जिना क्रियेशन आज मैं आपको राखी सिखाऊंगी फ्रेंड्स राखी को बनाने के लिए सिल्क ढागा मैंने लिया है आप चाहे तो और मोटा ढागा भी ले सकते हो एसे आपको सिल्की थ्रेड को एसे हाथ से लपेट ना है थ्रेड को आप 100 बर बसो बर लपेट ना है एसे में 4 अंगुटी से लपेट रही हूँ आपको अगर चाहे छोटा बनाना है तो आप 2 अंगुटी से भी बना सकते हो अगर आपको हाथ से करना कमपटेबल नहीं लगता है तो आप कार्डबोर्ड से भी लपट सकते हो अभे मेरा हो गया अभे मैं बीच में ऐसे गांट लगाऊंगी क्योंकि ये ढगार बीच में ही गांट लगेगा दोनों साइट ऐसे डिजाइन बनेगी फ्रेंच मेरा वीडियो अगर आपको थोड़ा साचा लगेगा तो लाइक, सेर और सस्क्राइब प्लीज करिए कमेंट करके कहिए कैसा लग रहा है मेरा डिजाइन बीच में गांट लगाने का टाइम वो थोड़ा एक साइड हो जाता है फिर आपको बीच में लेके आना है एसे आपको ढागा को एसे खोल के डिजाइन को रखना है फिर से सेकेंड बार भी एसे ये आपको लपेटना है हाथ से पहले की तरह बनाना है फिर ये जब बन जाएगा आप दोनों साइड को कटिंग नहीं करना है एसे बीज में ही गांट लगा के आपको रखना है मैंने इजी तरीके से आपको कैसे सिंपल रखी सिखाऊंगे मैंने कोशिस किया है क्योंकि ये पच्चे भी बना सकते हैं अपने भाई के लिए दोनों डीजेन जब बन जाएगा उसके बाद आप इसको एक के उपर एक को रखना है बीचों भीच ही रखना है बीच में आपको फेबरी ग्लू लगाना है के पास अगर फेबरी ग्लू नहीं है तो फेबरी कल से भी लगा सकते हो अभी आपको एक में फोटो काटके ऐसे बनाऊंगी आपका भाई का भी फोटो आप ऐसे काटके लगा सकते हो फोटो की पिछे से भी ग्लिव लगा के फिर रिजेन की बीच में ही आपको चिपकाना है आप चाहे तो बड़ा फोटो भी ले सकते हो मैंने छोटा ले रही हूँ पास फोटो साइज का मैं लिया जब भी फोटो लग जाएगा उसके बाद आपको मन पसंद आपका जो भी डिजेन आपको करना है आप कर सकते हो मैंने थोड़ा सा कॉम डिजेन कर रही हूँ क्योंकि ज्यादा करूंगी नहीं अभी ये छोटा छोटा मोती में लगा रही हूँ साइट से आप चाहे तो अलग कुछ कर सकते हो पूरे राखी पे मैं ऐसे मोती ही लगाऊंगी ज्यादा डिजेन नहीं करूंगी क्योंकि ये सिल्की थ्रेड है ऐसे ही अच्छा लग रहा है अभी निचे का पार्ट में बना रहे हूँ एक पेपर मैंने लिया है उसके उपर गलू लगा के एक मैंने रसी लिया है उसको लगा के फीर राखी को डाला फ्रेंट्स मेरा राखी बन गया अगर मेरा वुडियो आपको थोड़ा सच लगा तो लाइक सेर और सस्क्राइब प्लीज करिए थेंक्स पर वाचिंग बाई